नमस्कार साथियों तो क्या हाल चाल है? उम्मीद करते हैं सभी मस्त होंगे। सो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एडजेक्टिव के बारे में, जिसमें हम little, a little and the little के बारे में सीखने वाले हैं कि किस प्रकार से इनका यूज होता है और क्या इनकी क्वालिटीज़ है। तो हमारे इस वीडियो में सबसे पहले हमारा एडजेक्टिव है little. Little का मतलब होता है न के बराबर, अल्प मात्रा में, यानी कि नगण्य। इसका प्रयोग क्वांटिटी यानी कि मात्रा का बोध करने के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी कि मात्रा का पता लगाने के लिए, क्वांटिटी का पता लगाने के लिए यूज में लिया जाता है। सो, इसका प्रयोग सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के पहले होता है एंड इसके प्रयोग से एक नेगेटिव मीनिंग निकल कर आता है, यानी कि इसके प्रयोग से नेगेटिव सेंस निकलता है। For example, he has little money, उसके पास थोड़े से पैसा है या फिर थोड़ा सा धन है। तो इससे क्या सेंस निकलता है कि थोड़ा सा यानी कि little मनी यानी कि न के बराबर अल्प मात्रा में। तो इससे सेंस क्या निकल रहा है? नेगेटिव। अब हमारा अगला एडजेक्टिव है ए little. ए little का मतलब होता है थोड़ा सा, यानी कि जरा सा कुछ। सो इसका प्रयोग थोड़ा या कुछ के अर्थ में क्वांटिटी यानी कि मात्रा का बोध करने के लिए सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के पहले होता है। सेम इसकी तरह सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के पहले होता है, लेकिन इसके प्रयोग से पॉजिटिव मीनिंग निकलता है, यानी कि ए little का मतलब क्या हुआ? थोड़ा कुछ, तो इससे क्या सेंस निकलेगा? पॉजिटिव। उदाहरण के लिए, एग्जाम्पल के लिए, he has a little piece of knowledge, उसके पास थोड़ी मात्रा में नॉलेज है, ज्ञान है। तो यहाँ पर चीज है तो सही, यानी कि थोड़ी मात्रा में लेकिन है, तो इससे क्या सेंस निकलेगा? इसका पॉजिटिव सेंस निकलेगा। तीसरा हमारा एडजेक्टिव है the little. The little का मतलब होता है जो कुछ भी है वो पूरा का पूरा, जितना भी है वो सब का सब। सो the little का प्रयोग क्वांटिटी बताने के लिए सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के पहले होता है, लेकिन इसकी एक स्पेशल क्वालिटी ये है कि इससे पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों प्रकार का मीनिंग निकलता है, यानी कि इसके सेंटेंस में पॉजिटिव सेंस भी निकलेगा, नेगेटिव सेंस भी निकलेगा। उदाहरण के लिए, I spent all the little money I had, यानी कि मतलब क्या हुआ कि जितना भी पैसा, जितना भी धन मेरे पास था वो सब मैंने खर्च कर दिया, खत्म कर दिया। तो इससे क्या सेंस निकलता है? इससे सेंस निकलता है पॉजिटिव, यानी कि जितना भी पैसा मेरे पास था, जो कुछ भी धन मेरे पास था, मैंने सब खत्म कर दिया, बर्बाद कर दिया। तो इससे क्या सेंस निकलेगा? पॉजिटिव। अगला हमारा एग्जाम्पल है the little money I had was not much, यानी कि जितना भी पैसा मेरे पास था वो ज़्यादा नहीं था, इनफ नहीं था। तो इससे क्या सेंस निकलता है? नेगेटिव, यानी कि जितना भी पैसा मेरे पास है वो ज़्यादा नहीं है, बहुत ही कम है। तो इससे क्या सेंस निकलेगा? नेगेटिव।
सो, इस वीडियो में यही तक। उम्मीद करते हैं आपको ये तीनों एडजेक्टिव, तीनों एडजेक्टिव आसानी से समझ में आए होंगे। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा।